नमस्कार दोस्तों, एक यादगार सफर के लिए तयार हो, आज मैं आपको भारत के दिल में ले जा रहा हूँ, रहस्यमई थार रेगिस्तान, ये कोई मामूली रेगिस्तान नहीं है यारों, ये एक ऐसी जगह है जहां इतिहास, संस्कृती और प्रकृती मिलकर एक जादूई संगीत रचते हैं, सबसे पहले बात करते हैं यहां के नजारों की, राजस्तान में फहला थार रेगिस्तान, सुनहरी रेद के टीलों का एक विशाल विस्तार है, सोचिए, एक टीले के उपर खड़े होकर, हवा धीरे से बह रही है, और आप सूरज को लाल और नारंगी रं के साथ, रंग बिरंगे घरों, चहल पहल भरे बाजारों और पारम परिक वेश भूशा में सजे स्थानिय लोगों की कल्पना कीजिए, यहां का आतित्य कुछ और ही है, आपका खुले दिल से स्वागत किया जाएगा, और यकीन मानिये, स्थानिय व्यंजन कुछ ऐसा है, जिसे आप मिस नहीं करना चाहेंगे, खाने की बात हो रही है, तो क्या आपने कभी दाल बाटी चूर्मा ट्राई किया है, यह एक स्वादिष्ट राजस्थानी व्यंजन है, जो आपकी स्वाद कलियों को नचा देगा, और मुह में पानी लाने वाली मिठाईयां, जैसे घ चेखोजी की तरह टीलों को पार कीजिए, उंट की सफारी यहां का एक यादगार अनुभव है, जैसे ही आप सवारी करते हैं, आप जमीन और उसके इतिहास के साथ एक कहरा जुडाव महसूस करेंगे, और रात में रेगिस्तान एक और रहस से खोलता है, तारों से भरा आस पर जाए, जिसे गोल्डन फोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, यह एक टाइम मशीन में कदम रखने जैसा है, संकरी गलियों में घुमें, प्राचीन वास्तुकला को देखें, और वीरता और रोमान्स की कहानियां सुनें, और हाँ, स्थानिय क्राफ्ट को देखना न भू बेहतरीन हाथ से बुने कपड़ों से लेकर चटिल गहनों तक, यहां के कारीगर अपने क्राफ्ट के सच्चे उस्ताद हैं, आप रेगिस्तान का एक टुकड़ा अपने साथ घर ले जाना चाहेंगे, तो अगर आप एक ऐसे एडवेंचर के लिए तरस रहे हैं, जो आपकी आत्मा को छूले, तो थार रेगिस्तान आपका नाम पुकार रहा है, अपना बैक बैक करें, सफर को अपनाएं, और भारती रेगिस्तान के जादू को अपने उपर च्छा जाने दें, अगली बार तक खुश मिजाज यात्रा हैं